हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome back once again to our youtube channel. So guys, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ongc का रिजल्ट कब तक आ सकता है। मैं ऑफिसर से कुछ बात कर रहा हूं, उसके अकॉर्डिंग जो भी डेट निकला है उस बेसिस पे मैं आप लोग को एक टेंटेटिव डेट बता दूंगा, उसी के आसपास आप लोग को रिजल्ट जो है वो डेट देखने को मिल सकता है, ठीक है। एंड लास्ट में मैं आप लोग से एक शिकायत भी है सभी स्टूडेंट से जो भी ongc का प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं उसके बारे में डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कि रिजल्ट डेट कब तक आएगा। मैं पहले आपको ये बता देता हूँ कि जो आपका ongc का एग्जाम हुआ है अभी तक चार डेट निकल चुका है। आपको लोग को याद होगा फर्स्ट जो आप लोग का डेट आया था ongc का वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून का आया था, जिसमें कुछ आपका चार स्टेट एंड यूनिटरी का एग्जाम हुआ था अलग अलग डिपार्टमेंट का। उसके बाद फिर एक डेट आया ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई को, इसमें भी अलग अलग कुछ स्टेट्स का अलग अलग डिपार्टमेंट का एग्जाम हुआ। देन आपको और एक डेट आया जिसमें दस, बारह और सोलह अगस्त का आया था, ठीक है। इसमें फिर से कुछ स्टेट्स का और कुछ आपका यूनियन टेरिटरी का एग्जाम लिया गया था अलग अलग डिपार्टमेंट का। और उसके बाद फाइनल एक निकला बीस, इक्कीस और सत्ताईस अगस्त का, जिसका एक रिसेंट में एग्जाम हुआ, यानी कि कल ही के डेट में हुआ, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को एग्जाम हुआ है, ठीक है। अब बारी आता है, ये सभी चीज़ डिपेंड करता है आंसर की पे कितना दिन में आता है, फिर उसके बाद रिजल्ट आता है, उसमें कितना ऑब्जेक्शन राइज किया गया स्टूडेंट के द्वारा, उसमें फिर डिले वगैरह होता है। तो आप अगर ध्यान दिए होंगे जो भी आप लोग का एग्जाम हुआ है, आप देखोगे दो या तीन दिन के बाद आप लोग को जो रिस्पॉन्स की है, आंसर की है, वो आ जाता है। जैसे मैं, अ, रिसेंट का मैं बताता हूँ, अभी तो सत्ताईस का कल एग्जाम हुआ है तो अभी आंसर के आने में डिले होगा, लेकिन मैं बीस अगस्त का बात करता हूँ। बीस अगस्त का अगर आप आंसर की देखोगे तो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त में आ गया था। तो आप देखोगे इक्कीस को आपको इक्कीस अगस्त को एग्जाम लिया गया और दो दिन के बाद बाईस तेईस के बाद आप लोग को आंसर की प्रोवाइड कर दिया गया, मतलब एक या दो दिन के बाद आपको आंसर की दे देता है। तो उस बेसिस पे आप प्रिडिक्शन कर सकते हो कि भाई सत्ताईस अगस्त को जो एग्जाम हुआ है वो आप लोग को अट्ठाईस उनतीस तीस, समझ रहे हो ना, उनतीस तीस के आसपास अगस्त को आप लोग को देखने को मिल जाएगा आंसर की। तो ये तो रहा भाई कि आंसर की आने का। अब उसमें कुछ, अ, ऑब्जेक्शन राइज किया जाएगा, कुछ क्वेश्चन गलत वगैरह है तो उसका ऑब्जेक्शन राइज का कुछ विंडो देता है चार पाँच दिन का, वो विंडो के अकॉर्डिंग सारा लड़का रिस्पॉन्स करेगा, फिर वहाँ पे ऑफिसर्स उसका चेक किया जाएगा, देन सारा कलेक्ट करके फिर रिजल्ट फाइनल जो है वो अनाउंसमेंट किया जाएगा। तो अब मैं ये बताता हूँ कि क्या टारगेट था ongc का, है ना, कब तक उन लोग चाह रही थी ये सभी को। अगर आप लोग को ध्यान होगा, ठीक है, ongc का अगर मैं बात करता हूँ डियर, अगर आप लोग को याद होगा तो इन लोग का जो एग्जाम जब स्टार्ट हुआ था, याद करो अगस्त में हम लोग नहीं प्रिडिक्ट किए थे, अगस्त से थोड़ा सा और हम लोग सोचे थे सितंबर अक्टूबर को आप लोग का एग्जाम होगा, लेकिन मैं ये बता भी चुका था, अचानक मैं वीडियो लाया था और दस दिन पहले कि आप लोग का जल्दी एग्जाम होने वाला है, और ऐसा हुआ भी था और वही हुआ, जल्दी एग्जाम आप लोग का स्टार्ट हो गया, ठीक है। ऐसा क्यों किया गया था? क्योंकि जल्दी उन लोग को रिक्रूटमेंट वगैरह फील करना था। तो टारगेट अगर मैं बताता हूँ ना, इन लोग का टारगेट जो है रिजल्ट लाने तक का टारगेट, ठीक है, टारगेट जो था वो आप लोग का अगस्त ही था, ठीक है। अगस्त लास्ट लास्ट होते तक रिजल्ट अनाउंसमेंट कर देना टारगेट था, लेकिन आप देख ही रहो कि अभी तो एग्जाम चल ही रहा है, कल ही आप लोग का एग्जाम हुआ है। तो अब बारी आता है कि सर टारगेट ये था, इट मीन्स क्या अनुमान निकलता है, अनुमान ये निकलता है कि रिजल्ट ज़्यादा डिले नहीं करेगी, ज़्यादा डिले नहीं करेगी। तो जैसे मैंने कहा आ, कुछ आप लोग का एग्जाम का आंसर की आना है, जो ऑब्जेक्शन राइज हुआ क्वेश्चन में उसका करेक्शन वगैरह करना है, तो इन सभी चीज़ में आप 10 दिन 15 दिन का टाइम ले सकते हो। इट मीन्स सितंबर आप लेके चलो, ठीक है, सितंबर में आप लोग का जो है वो रिजल्ट आने का डेट है, ठीक है। अब किस डेट वो पूरी तरह से कहा नहीं जा सकता, क्योंकि वो मान लो जिससे भी बात की ऑफिसर से, ऐसा तो नहीं है कि वो खुद जो है वो रिजल्ट बनाएंगे, है ना, वो पूरा टीम काम करती है, तो it will take some time. तो आप लोग थोड़ा टाइम लो, लेकिन हाँ सितंबर में आप लोग का रिजल्ट कभी भी देखने को मिल सकता है। हाँ मैं अगर ये बोल सकता हूँ कि भाई 10-15 के बाद ही देखने को मिलने का चांस है, अगर प्रोसेस वो जल्दी हुआ तो जल्दी, लेकिन हाँ 10-15 के बाद आप लोग को रिजल्ट देखने को मिलेगा। और रिजल्ट के बाद फिर आप लोग का मेरिट लिस्ट बनेगा, है ना, इसके बाद आप लोग का मेरिट लिस्ट बनेगा, बिकॉज आप लोग को पता है कि मेरिट लिस्ट में भी थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि रिजल्ट के अलावा क्योंकि जो भी आप सीबीटी, जैसे आप लोग को पता हंड्रेड आप नंबर का एग्जाम दिए हो, जिसमें ट्वेंटी आपको जो था वो आपका नॉन टेक था, नॉन टेक्निकल था, एंड आपका एट्टी जो था वो आपका क्या था, टेक्निकल था। तो इन सब मिला के आपका हंड्रेड नंबर का एग्जाम हुआ था, जिसमें से किसी एग्जाम्स में 85 नंबर यहाँ से लिया जाएगा, किसी में 80 नंबर लिया जाएगा, किसी में 90 नंबर लिया जाएगा। मैं आपसे डिस्कस करूंगा, जो मैंने कहा था आप लोग से एक शिकायत है, वो शिकायत मैं आप लोग को डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो वो सिलेक्ट किया जाएगा। फिर कुछ में एकेडमिक में नंबर जुड़ने वाला है, किसी में आपका दस नंबर जुड़ेगा, किसी में पंद्रह नंबर जुड़ेगा, किसी में अप्रेंटिस भी है फाइव नंबर का, किसी में अप्रेंटिस नहीं भी है, ठीक है। ये सभी चीज़ को ऐड सब कुछ करके तब जाके नंबर बनेगा। अब इसका मैं स्पेशल एक वीडियो बना दूंगा, क्योंकि आप लोग का ढेर सारा क्वारी आ रहा है, ढेर सारा बच्चों का एसएमएस कॉल वगैरह आ रहा है। आप किसी का भी यूट्यूब में वीडियो देख लेते हो, है ना, और यूट्यूब में वीडियो देखने के बाद आप कुछ भी प्रिडिक्ट कर लेते हो। आ यूट्यूब में आज के टाइम पे हज़ारों youtube channel है और हज़ारों टीचर बन बैठे हैं, ठीक है। एंड मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप जो है मुझे ही फॉलो करो या फिर किसी और को ही फॉलो करो, बाकी आप नहीं फॉलो करो। आप सबको देखो, आपके पास सब कुछ ऑप्शन है, आप सब कुछ देखो। लेकिन आपसे शिकायत ये है कि देखिए, अगर आप सिर्फ एक टीचर को फॉलो करिएगा तब तो वो अंधभक्त कहलाएगा, ठीक है, कि नहीं नहीं वो जो बताएंगे सही बताएंगे, ऐसा नहीं है। हाँ, जैसे मेरा अगर बात करूं तो मैं ट्राई हमेशा करता हूं कि जो भी चीज़ बताऊं वो ऑफिशियल्स के थ्रू बताओ। इसीलिए आप देखोगे नोटिफिकेशन आए या कुछ भी आए, मैं थोड़ा डिले करता हूँ, सबको एक बार ले ले आता है तो मैं एक घंटा बाद, दो घंटा बाद, चार घंटा बाद, एक दिन के बाद लाता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा पहले उसमें रिसर्च कर लेता हूँ, नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ता हूँ, उसका क्लिप वगैरह दिखाता हूँ या फिर पूछता वगैरह ऑफिसर से। जब तक पूरा ऑथेंटिक नहीं रहता मैं ट्राई नहीं करता। और जो भी मैं नोटिफिकेशन लाऊँ या अपडेट लाऊँ, आप देखोगे मैं पूरा का पूरा ऑफिशियल नोटिस भी आपको दिखाता हूँ, ये मैं ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे बहुत सारा चीज़ बना दिया गया है, तो मैं आप लोग डिस्कस करूँगा, क्योंकि मैं बहुत सारे बच्चों का क्या आ रहा कमेंट पहले बताता हूँ। आप लोग का कमेंट आता है, कमेंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोग कॉल वगैरह बहुत ज़्यादा करते हो। आप एक एक दिन में व्हाट्सअप में खोलता हूँ, टेलीग्राम खोलता हूँ तो दो तीन घंटा के बाद आपका पाँच सौ, चार सौ, एक सौ मैसेज ज़्यादा आता है सबका। सर मेरा इतना नंबर है, ये है, सर अप्रेंटिस मेरा जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा, एट्टी फाइव परसेंट है कि एट्टी है कि नाइन्टी है, पहली बात। और बहुत सारे वीडियो भेजते हैं, सर ऐसा ये बता रहा है, ये बता रहा है। तो देखो आप ना आज के टाइम पे क्या होता है ना, मैं बता रहा हूँ, सभी ना व्यू के पीछे मरे जा रहे हैं, ठीक है, व्यूज़ के पीछे मरे जा रहे हैं। तो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन सा फैकल्टी या टीचर जिसको भी आप फॉलो कर रहे हो वो अच्छा है या ख़राब है। तो आपके पास ऑप्शन तो होना ही चाहिए, आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप सही चीज़ को सिलेक्ट नहीं कर पाओगे। लेकिन हाँ, जब आप लगातार किसी को भी दस दिन तक देखते हो, दस वीडियो उसका देखते हो, तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि भाई दस दिन जो बता रहा है तो क्या ये सब चीज़ सही बता रहा है फिर अपने से बता रहा है, वो अपना सही गलत आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। आप किसी को भी फॉलो करो आपको आइडिया लग जाएगा। तो दस पंद्रह दिन के बाद आपको लग जाएगा कि नहीं ये गलत बता रहा है। अगर एक दो भी आपको लगा कि ये सही नहीं बता रहा, अपने मन से बता रहा है, तो आप उसको फिर फॉलो करना बंद कर दो। समझ आया कि नहीं? ये चीज़ करो, राइट, की समझ आया कि नहीं? जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ, ongc के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है, ongc में कि शुरू से कवर कर रहा हूँ और मैं नहीं जो लाता हूँ और मुझे लगता है वो आपको पता है या फिर जो सही चीज़ पता चलेगा तभी मैं आप लोग को बताऊंगा। लेकिन आप लोग किसी को भी फॉलो करते हो, फिर आप लोग देखने के बाद मुझे बोल, बोलते हो सर ये सही है या नहीं है, मतलब आप जो देखते हो उसके चक्कर में मुझे इंपैक्ट पड़ता है उसका कि सर ये सही है, ये गलत है, ये है कि नहीं, ऐसा बताया जा रहा है, ऐसा है कि नहीं। तो या तो उन लोग को मत देखो या फिर डायरेक्ट मुझसे ही पूछ लो, ठीक है। जैसे कि ये बताया जा रहा है कि ये जो आपका हंड्रेड नंबर है उस हंड्रेड नंबर में एट्टी फाइव नंबर जो है एट्टी फाइव परसेंट आपको सीबीटी का लिया जाएगा, है ना। उसके बाद दस परसेंट जो है वो आपको एकेडमिक नंबर लिया जाएगा, एकेडमिक नंबर, एंड पाँच परसेंट जो है वो आपको अप्रेंटिस से लिया जाएगा। इसके अलावा अप्रेंटिस में बहुत सारी चीज़ कहा जा रहा है कि नहीं जो ongc से करेगा वही करेगा, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। और ये जो डाटा जो कोई भी बोल रहा है ना, ये भी पूरी तरह से गलत है। एक लिहाज से सही है, लेकिन ऐसा नहीं कि यही सिर्फ होगा। आप देखोगे बहुत सारे ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें एट्टी फाइव परसेंट नहीं नाइन्टी परसेंट मांगा गया सीबीटी का, और बहुत सारे ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें अप्रेंटिस को लिया ही नहीं गया है, और बहुत सारा ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें एकेडमिक नंबर जो आप आईटीआई या फिर डिप्लोमा जो भी मांगा गया है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उसमें आप फाइनल जो भी आपका नंबर आया परसेंटेज वो नाइन टेन परसेंट ना बोल के फिफ्टी परसेंट भी मांगा गया है। तो आप समझो कि किस डिपार्टमेंट पे आप जा रहे हो, वो क्या करते हैं पूरा होल डिपार्टमेंट का लेके के चल जाता है, तो ऐसा नहीं है। तो ये आप समझो, या तो वो नोटिस दिखा के, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मैं एक झलक दिखा देता हूँ, मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा, देखो थोड़ा ध्यान से। यहाँ पे देखो 85 परसेंट है, 10 परसेंट एकेडमिक है और 5 परसेंट अप्रेंटिस है। आप बोलेंगे बिल्कुल सर यही तो बता रहा सब कोई सही है, लेकिन थोड़ा सा आप यहाँ आके देखो, यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से 85 परसेंट और यहाँ पे एकेडमिक से 10 नंबर, लेकिन यहाँ पे अप्रेंटिस बोला ही नहीं गया है, तो यहाँ पे 95 परसेंट में ही आपका रिजल्ट बनेगा। समझ रहे हो मेरी बात की नहीं? और यहाँ पे जो ongc में एक्सपीरियंस है पाँच दस साल से कर रहा है उसको एक्स्ट्रा फाइव परसेंट मिलेगा, पाँच नंबर मिलेगा, वो यहाँ पे भी है एक्स्ट्रा फाइव नंबर यहाँ पे भी मिलेगा जो ongc से काम कर रहा है। और कहीं देखो, कहीं पे अगर मैं दिखाऊं आपको तो वहाँ पे आपका नाइन्टी परसेंट भी है। एक सेकंड मैं आप लोग को एक दिखाता हूँ, यहाँ देखो ना, यहाँ देखो कंप्यूटर में आपका 90 परसेंट भी लिया गया, अभी तक आप 85 परसेंट देख रहे हो, देखो सीबीटी में यहाँ पे जो भी आप 100 लाए हो ना, 100 का 90 परसेंट यहाँ पे सिलेक्ट किया जा रहा है। मेरा बात समझ आए? मान लो आप 100 में लाए 70 नंबर, तो 70 का 90 परसेंट जो है, 70 का 90 परसेंट यहाँ पे लिया जाएगा नंबर, जो भी आप लाओगे उस, उस सीबीटी में इतना किया जाएगा। और एकेडमी के 10 नंबर, यहाँ पे कोई आपका 5 नंबर जो है अप्रेंटिस वगैरह का नहीं है। तो अलग अलग चीज़ें हैं ना, अलग अलग चीज़ें हैं, समझ आए कि नहीं। वो भी जो 10 नंबर एकेडमी में मिलेगा वो आपका डिपेंड करता है कभी कभी कि भाई आप अप टू कितना से कितना नंबर लाए हो। जैसे अगर आप लाए हो अप टू 30 से लेकर 40 परसेंट तक तो आपको ऐड किया जाएगा 3 नंबर, 40 से लेकर 50 तक लाए हो तो 6 नंबर, और 50 मतलब 50 से लेकर 60 परसेंट तक लाए हो तो आपको कितना मिलेगा, 10 नंबर मिलेगा, या फिर इससे ज़्यादा परसेंट लाए हो। समझ आए कि नहीं। लेकिन जरूरी नहीं कि यही सही है, कुछ कुछ चीज़ में और क्राइटेरिया अलग है। तो कोई या तो ऑफिशियल्स का नोटिफिकेशन के थ्रू वो वीडियो बनाए या सही बनाए, अगर गलत बना रहे तो उसको फॉलो ही मत करो। मैं उसके रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अभी तो बस हम लोग रिजल्ट का बात कर रहे हैं, उसका एक वीडियो आने वाला है, नेक्स्ट वीडियो उसी का मिल जाएगा, मैं बहुत अच्छी तरह से समझा दूंगा कि क्या है और कैसे काम करता है, थोड़ा डिटेल में समझाएंगे, 10-15 मिनट का वीडियो होगा। लेकिन यही आप लोग से शिकायत है कि आप लोग सही गुरु को सिलेक्ट करो, लेकिन अंधभक्त भी नहीं बनना कि किसी को सिलेक्ट कर लिए वही सिलेक्ट करो। आप अगर मुझे फॉलो करते हो तो आप फिर भी किसी और का देखो और देखो देखो बताओ कि वो क्या किस तरह से बता रहा है। तो मैं इसीलिए मैं जो भी लाता हूँ क्लिप के थ्रू बताता हूँ। आप देखोगे जॉब अपडेट रहे, नोटिफिकेशन रहे या फिर कोई कंटेंट रहे, मैं जो लाता हूँ प्योर ऑथेंटिक लाता हूँ, ट्राई करता हूँ, क्योंकि मुझे इस फील्ड से प्यार है। मैं इसको एज ए शौक से कर रहा हूँ, यानी कि जो मेरा दिल से ख्वाहिश है, मैं हंड्रेड परसेंट से मेहनत करना चाहता हूँ, अच्छा देना चाहता हूँ, क्योंकि इसमें मुझे करियर बनाना है। क्योंकि ऐसा नहीं कि मैं यहाँ पे पैसा के लिए फिर किसी और चीज़ के लिए आया हूँ। मैं गवर्नमेंट जॉब को छोड़ के अगर यहाँ आ रहा हूँ पढ़ाने के लिए, तो इट मीन्स यहाँ पे मैं कुछ वैल्यू कॉन्टेंट आप लोग को देना चाहता हूँ। समझ आए कि नहीं? तो आप लोग उस चीज़ को समझो और उसी सही डायरेक्शन में जाओ, इतना टाइम वेस्ट करके, ठीक है, फ़ायदा नहीं है। समझ आया कि नहीं? चलिए, तो मैंने ये आप लोग को बताया कि ये तो रहा वेबसाइट का बात जो आप लोग से मुझे शिकायत है, I hope so आप लोग समझे होंगे। तो रिजल्ट आप लोग का सितंबर के अभी तक तो है, अगर कोई चेंज होता है, मान लो अभी देखो ये कहा गया, मान लो कुछ भी ऑफिसर्स में ऐसा कुछ हो जाता है कि डिले होता है, नंबर ऑफ फैक्टर होता है, बहुत सारे चीज़ें डिपार्टमेंट में चलता है, तो डिले हो सकता है या जल्दी हो सकता है, मैं उसका भी अपडेट आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल अभी जो निकल रहा है वो मैं आप लोग को बताता कि आप लोग का दिमाग शांत रहे, मिल जाए अपडेट कि हाँ इतना तक में आ सकता है। और उसके बाद फिर मेरिट लिस्ट बनेगा। अभी मेरिट लिस्ट का कोई, अब ये सब कुछ डिपेंड करता है आप लोग का ऑब्जेक्शन कितना गया है, कितना क्वेश्चन गलत है, उसमें कितना टाइम लगेगा, वो सभी चीज़ में डिपेंड करता है मेरिट लिस्ट जो बनेगा। फिर डीवी होगा, document verification and then medical वगैरह जो भी आप लोग को लिया जाएगा, फिर आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर के लिए भेजा जाएगा। समझ आए? तो वन बाय वन करके अपडेट मिलते रहेगा, जैसे मिलेगा तभी मैं बताऊंगा। ऐसे फालतू का वीडियो बना के तो फायदा नहीं, आप लोग का टाइम वेस्ट होगा।
समझ रहे हो ना। चलिए, तो ये रहा आप लोग का अपडेट्स। नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, उसमें मैं बताऊंगा कि सिलेक्शन बेसिकली हो कैसे रहा है, कैसे आप लोग का पूरा का पूरा मेरिट लिस्ट जो बनेगा वो कितना नंबर और किस डिपार्टमेंट से कितना क्या क्या दिया जाएगा वो मैं आप लोग को बता दूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में। एंड मैं यहाँ पे सारे गवर्नमेंट जॉब अपडेट लाता हूँ, कंटेंट वगैरह लाता हूँ, जो भी चीज़ लाता हूँ सही और अच्छा लाता हूँ, तो आप लोग फॉलो कर सकते हो मुझे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी government job updates and content वगैरह छूटे ना। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डियर स्टूडेंट, तब तक के लिए good bye and God bless you all.